आपका स्वागत है हमारे चैनल Glam Ayurveda की नई वीडियो में। बालों में dandruff से परेशान हैं तो ये घरेलू उपाय करेंगे आपकी मदद। बालों का टूटना, गिरना या dandruff बहुत ही आम समस्या हो गई है। हम में ज़्यादातर लोगों ने कभी न कभी अपने जीवन में इस समस्या का सामना ज़रूर किया है। इसके लिए हमारा लाइफस्टाइल और खान पान भी बहुत हद तक जिम्मेदार है। हालांकि dandruff होने के पीछे कई कारण होते हैं। सर्दियों के मौसम में स्कैल्प रूखी होने की वजह से dandruff जल्दी होता है। यह हमारे बालों के लिए काफ़ी नुकसानदायक हो सकती है। इससे बालों का झड़ना और टूटने जैसी समस्याएं होने लगती हैं। इससे बाल भी जल्दी सफ़ेद होने लगते हैं। साथ ही dandruff गंजेपन की समस्या का भी कारण बन सकता है। ऐसे में इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। साथ ही समस्या से छुटकारा पाने के लिए कुछ टिप्स भी शेयर करेंगे। अपने सिर और बालों की उचित देखभाल नहीं करना, साथ ही शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी होने के कारण हमारे सर की कोशिकाएं बेजान होने लगती हैं। ये मृत कोशिकाएं धीरे धीरे रूसी या dandruff के रूप में सिर पर दिखाई देने लगती है। सिर की त्वचा का रूखा या बेजान होना, बालों में खुश्की होना या उनमें खुजली होने से भी dandruff होती है। बालों में कई दिनों तक तेल न लगाने से बाल रूखे हो जाते हैं, जिससे dandruff हो सकती है। इसके अलावा पोषक तत्वों से भरपूर डाइट न लेना, शरीर में प्रोटीन और विटामिन की कमी होना, ज़्यादा केमिकल वाले प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करना, सिर धोने के लिए शैम्पू का इस्तेमाल न करना, स्कैल्प पर जमा गंदगी भी dandruff का कारण बनती है। मेंटल स्ट्रेस का होना भी dandruff का एक मुख्य कारण है। अगर आप किसी स्किन संबंधी रोग से गुजर रहे हैं तो इसके चलते भी आपको dandruff की समस्या हो सकती है। एलोवेरा एक रसीला पौधा है जो अपने उपचार गुणों के लिए जाना जाता है। इसकी पत्तियों के जेल में कई बायोएक्टिव कंपाउंड्स होते हैं, जैसे कि अमीनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट, जो रूसी को कम कर सकते हैं। एलोवेरा में मौजूद एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज dandruff की समस्या से बचा सकती हैं। लेमनग्रास तेल में रोगाणुरोधी और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, जो रूसी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। टी ट्री ऑयल में टेरपीनेन चार ओएल नामक एक यौगिक होता है, जिसमें शक्तिशाली रोगाणुरोधी गुण होते हैं। टेरपीनेन चार ओएल के उच्च मात्रा वाले टी ट्री ऑयल स्कैल्प पर फंगी बैक्टीरिया के विकास को दबाने और रूसी को कम करने में मदद कर सकते हैं। टी ट्री ऑयल में मौजूद यौगिक प्रभावी रूप से एस एपिडर्मिडिस बैक्टीरिया को नियंत्रित कर सकते हैं। बालों से dandruff को ख़त्म करने के लिए दही काफ़ी फायदेमंद होती है। बालों और स्कैल्प पर दही लगाने से dandruff की समस्या काफ़ी कम हो जाती है। आप एक कटोरी दही लेकर बालों की जड़ों और स्कैल्प पर लगाएं और इससे अच्छे से मालिश करें।
एक से दो घंटे इसे अपने बालों में ऐसे ही रहने दें और उसके बाद बालों को शैम्पू से अच्छी तरह धो लें। इससे बालों की dandruff को कम करने में मदद मिलेगी। बाजार में आपको कई तरह के शैम्पू देखने को मिल जाएंगे, तो ऐसे में आप dandruff हटाने के लिए किसी अच्छी कंपनी के एंटी dandruff शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। हफ्ते में एक से दो बार शैम्पू से अपने बालों को धोएं। इससे ज़्यादा इसका इस्तेमाल न करें, क्योंकि ज़्यादा इस्तेमाल करने से यह आपके बालों के लिए नुकसानदायक हो सकता है। बेकिंग सोडा बालों से रूसी निकालने में काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। थोड़ा सा बेकिंग सोडा लें और उसे अपने सिर के स्कैल्प पर, साथ ही बालों की जड़ों में लगाएं। इसे हल्के हाथ से अपने स्कैल्प पर रगड़ें। थोड़ी देर ऐसे ही रहने दें और उसके बाद बालों को हल्के गुनगुने पानी से अच्छे से धो लें। इससे आपके बालों से dandruff की समस्या दूर हो जाएगी। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।